इसी के साथ Bihar के डीजीपी rs bhatti जो ने, ने जो कहा था वो पटना पुलिस ने कर दिखाया और तीन कुख्यात अपराध कर्मियों की पटना के नौबतपुर थाना के इलाके से गिरफ्तार किया गया है। इतना ही नहीं, दो पिस्टल, चार कारतूस, एक फॉर्च्यूनर और 135 स्मैक की पुड़िए के साथ तीन कुख्यात अपराध कर्मियों को गिरफ्तार किया गया है। आपको बताते चले कि Bihar के डीजीपी rs bhatti ने कहा था कि अपराधियों को दौड़ाओ वरना अपराधी तुम्हें दौड़ा देंगे। और इसके साथ ही Bihar के डीजीपी जब से rs bhatti बने हैं तब से अपराधियों को पुलिस दौड़ा रही है। लेकिन कहीं-कहीं से यह भी खबरें आती है कि Bihar पुलिस अपराधियों को दौड़ाने की बजाय आम जनता को, आम लोगों को परेशान करती है। लेकिन फिलहाल जो खबर पटना से आ रही है और Bihar पुलिस ने एक प्रेस विज्ञप्ति भी जारी की है वो हम आपको सुना रहे हैं और आपके स्क्रीन पे भी चल रहा होगा। दरअसल Bihar पुलिस ने एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की है और उसने कहा है कि Bihar पुलिस के विशेष कार्यबल के द्वारा वांछित कुख्यात अपराध कर्मियों की गिरफ्तारी दिनांक 20/1/2023 को Bihar पुलिस की एसटीएफ के द्वारा, ये एसटीएफ के द्वारा गिरफ्तारी की गई है। पटना जिला के वांछित कुख्यात अपराधकर्मी मृत्युंजय कुमार, पेसर अमरेंद्र सिंह उर्फ रंगदार सिंह, शेखपुरा थाना नौबतपुर, ऋषि सिंह, पेसर आनंद शंकर उर्फ आनंद नारायण सिंह, डिहरा शेखपुरा थाना नौबतपुर तथा शुभम सिंह, पेसर पवन सिंह, महंगूपुर थाना जानीपुर, सभी जिला पटना को फुलवारी शरीफ थाना कांड संख्या बिरासी ऑब्लिक तेईस दिनांक उन्नीस एक दो हजार तेईस धारा तीन सौ चौरासी, तीन सौ पचासी, तीन सौ सतासी भादवी में पटना जिला के नौबतपुर थाना क्षेत्र से गिरफ्तार किया गया। उल्लेखनीय है कि गिरफ्तार किए गए अपराधियों के द्वारा दिनांक उन्नीस एक दो हजार तेईस को आर्च रेस्टोरेंट होटल फुलवारी शरीफ के मालिक से रंगदारी की मांग की गई थी एवं नहीं देने पर जान से मारने की भी धमकी दी गई थी। बरामदगी क्या-क्या हुई है उसके बारे में बताया गया है कि दो देसी पिस्टल, चार कारतूस, एक फॉर्च्यूनर गाड़ी भी जो कि लगभग साठ लाख की आती है, एक मोटरसाइकिल और एक सौ पैंतीस स्मैक की पुड़िया भी बरामद की गई है। आपको बताते चले कि अभी कुछ दिन पहले ही एक होटल मालिक से रंगदारी की मांग की गई थी और इन्हीं तीनों लोगों पे आरोप था और एफआईआर दर्ज की गई थी, जिसके बाद पटना पुलिस एक्शन में आई और तीनों कुख्यात अपराध कर्मियों को धर दबोचा गया है और उनको जेल भेज दिया गया है। और इस जब वो अपराध कर्मियों की जब गिरफ्तारी हुई उस समय एक सौ पैंतीस स्मैक की पुड़िया, यानी कि आप सोचें कि Bihar में शराबबंदी के बाद शराब की जो कालाबाजारी हो रही थी, मतलब महंगे दामों पर बेचे जा रहे हैं, शराब छुपा के जो बेचे जा रहे हैं। अब स्मैक वगैरह के बारे में भी Bihar में इतना ज़्यादा स्मैक वगैरह का नहीं आता था, लेकिन सोचिए कि एक व्यक्ति के पास से 135 स्मैक की पुड़िया, तो Bihar में नशे का प्रभाव कितना ज़्यादा बढ़ रहा है। खैर, Bihar पुलिस ने जो किया है ये बहुत अच्छी उसकी पहल है और आगे भी Bihar पुलिस को जो भी अपराधकर्मी हैं उन पर कार्रवाई करनी चाहिए। लेकिन कहीं-कहीं से ये भी खबरें आती है, जैसे कि एक खबर आ रही है कि एक महिला पुलिसकर्मी ने एक वृद्ध व्यक्ति के साथ मारपीट की है और अपनी दबंगई दिखाई। या हमने कल जो आपको बताया था कि Bihar पुलिस के एक जवान ने, पटना का ही ये कांड हुआ था, और Bihar पुलिस के जवान ने आपसी झगड़े में एक व्यक्ति को पहले बुरी तरीके से पीटा, फिर उसको गोली मार दी। तो Bihar DGP rs bhatti को इस पे भी देखना चाहिए और उन पुलिसकर्मियों पर भी कार्रवाई करनी चाहिए जो कि आम जनता पर अपना रौब गांठते हैं। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।
वीडियो को शेयर कर हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना एवं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।